जिले के नामी चिकित्सक के बेटे ने फांसी का फंदा लगाकर की आत्महत्या, सात महीने की प्रेग्नेंट है पत्नी। jhunjhunu जिले के गुड़ा फाटक के पास स्थित घर पर ही एक युवक ने फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है। वहीं सुसाइड के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है। आपको बता दें, मृतक के पिता डॉक्टर साहिब राम एक नामी डॉक्टर हैं। पुलिस के अनुसार सौम्य वर्मा उम्र 31 वर्ष, पुत्र डॉक्टर साहिब राम वर्मा ने अपने कमरे में ही फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। पुलिस के अनुसार सौम्य वर्मा ने अपने घर पर ही एक कमरे में फांसी लगा ली। काफ़ी देर तक कमरा बंद था, देखा तो सौम्य ने फांसी लगा रखी थी। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने सबको नीचे उतारा। उस वक्त तक सौम्य की मौत हो चुकी थी। सौम्य अपने घर के पास ही कपड़ों का शोरूम चलाता था। उसकी तीन साल पहले ही शादी हुई थी। अभी सौम्य की पत्नी ज्योति सात माह की प्रेग्नेंट है। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया है। स्थानीय लोगों के अनुसार डॉक्टर साहिब राम वर्मा के छह बेटियां और सौम्य इकलौता पुत्र था।
ने एक रिपोर्ट पेश की है कि मेरा लड़का सौम्य वो मानसिक रूप से अस्वस्थ था, जिसका जयपुर से इलाज चल रहा है। आज दिनांक को अपने गले में फांसी का फंदा डालकर ख़त्म हो गया, जिसके को अस्पताल में लेकर आए तो मृत घोषित कर दिया। लाश सौम्य का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है, पंचायतनामा कार्रवाई की जा रही है और मर्ग दर्ज बाद कार्रवाई पंचायतनामा लाश को वारिसान के सुपुर्द की जाएगी और आगे जो भी कार्रवाई वो की जाएगी।
pilani कस्बे में चोरों ने एक मोटर वाइंडिंग की दुकान से 110 किलोग्राम कॉपर वायर व एक समर्सिबल मोटर की पार। pilani कस्बे के वार्ड नंबर एक शांति नगर राजगढ़ रोड पर स्थित एक मोटर वाइंडिंग की दुकान से चोरों ने 110 किलोग्राम कॉपर के वायर तथा एक समर्सिबल मोटर चुरा ली। पीड़ित मुकेश कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि उनकी राजगढ़ रोड पर सुनील इंजीनियरिंग वर्कशॉप के नाम से दुकान है। उन्होंने बताया कि 26 सितंबर 2022 को शाम साढ़े सात बजे वे दुकान बढ़ाकर घर चले गए थे। सुबह आकर देखा तो दुकान का शटर टूटा हुआ था तथा दुकान के अंदर रखा नया कॉपर का तार 80 किलोग्राम और पुराना कॉपर का वायर 30 किलोग्राम के लगभग तथा एक समर्सिबल मोटर गायब मिली।
मेरा नाम मुकेश है। आ, कल सुबह मैं आकर के देखा तो क्या नाम शटर टूटा हुआ मिला पीछे का और अलमारी तोड़ के दोनों सामान निकाल ले गए, वायर निकाल ले गए, स्क्रैप निकाल ले गए और एक छोटी मोटर उठा ले गए।
क्या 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 सामान कितने तक का सामान था लगभग कितने का नुकसान
लग लगभग सामान मान लो अस्सी पिचासी किलो के लमसम में नया नया वायर था और तीस के जी के स्क्रैप था।
इधर से सॉरी
पीछे से।
पीछे का शटर वो पीछे।
हाँ पीछे का शटर तोड़ के।
chirawa में pilani रोड पर एक कार चालक सामने से आ रही दूसरी गाड़ी को टक्कर मारकर मौके से हुआ फरार। chirawa कस्बे में pilani रोड पर एसबीआई बैंक के नज़दीक एक कार चालक ने लापरवाही से गाड़ी चलाकर सामने से आ रही दूसरी गाड़ी के टक्कर मार दी। टक्कर मारने के बाद कार चालक कार को वहीं छोड़कर मौके से फरार हो गया। दुर्घटना के बाद मौके पर भीड़ जमा हो गई। वहीं घटना की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुँची पुलिस ने घटना की जानकारी जुटाई तथा कार को जब्त कर थाने लेकर गई। गनीमत यह रही कि हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई। वहीं पुलिस कार के मालिक का पता करने में जुट गई है। आपको बता दें, कबूतरखाना बस स्टैंड से मंड्रेला रोड तक एक साइड की सड़क खुदी हुई होने के कारण वाहनों का आवागमन सिंगल रोड पर ही हो रहा है, जिसके कारण ट्रैफिक की समस्या भी बनी हुई है। बहरहाल पुलिस ने कार को जब्त कर लिया है तथा कार मालिक की तलाश में लगी हुई है।